आप सब को मेरा नमस्ते यह जो सेशन है उसमें हम लोग प्रेस्ट क्रॉल के बारे में बताएंगे प्रेस्ट क्रॉल दूरिंग यह अन। तो यह चार टूटॉर्य만 है। बहुत ही माहत्वपृण है। ब्रेस्ट क्रॉल नर्मल डिलिवरी में तो आपको इंसिस्ट करना है कि हर बचचे को ब्रेस्ट क्रॉल करें जैसे बच्चा पैदा होता है इसको तो तुरंथी अगर बच्चा रो रहा है, बच्चा स्वस्त है, तो इसको तुरंथी मा के पेट पे रखना है. पूरा उसका प्रोसीजर है, हम लोग ने स्टेप पार स्टेप टोटोल में दिखा है, आप दिखेंगे. जितना बच्चा तुरंधी मा का दूद पिएगा उतना वो बच्चा सिखेगा कैसे दूद पिना है कैसे मूँ खोलना है कैसे स्थान को चूसना है वो पूरा वो जितना जल्ली हम लोग स्थान पे रखेंगे उतना बच्चा जल्ली सिखेगा दूसरा है जैसे वो बच्चा दूद पिना चालू करेगा मा को ज़्यादा दूद आएगा तो ये आपको ध्यान में रखना है कि जितना जल्ली आप बच्चे को सतन पे रखेंगे मा का दूद बनना चालू हो जाएगा दूसरा बहुत सारे फाइदे है कि तुरंत मा को जो पोस्ट पार्टम हेमरेज बोलता है जबी बहुत खुन जाता है वो भी कम जाएगा ठीक है मा के तो अफकोस बहुत सारे फाइदे है लेकिन बच्चे के लिए तो ये इन्फेक्शन रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाएगा तो इन्फेक्शन कम होंगे उसको तुरंती उसकी जो प्रक्रिया है जो दूद्पिना और उसका जो उसका जो मल निकलना वो भी चालो हो जाएगा ठीक है तो वो भी आपको ध्यान में रखना है सेजरिन सेक्शन में भी आप डॉक्टर को पहले से बता सकते है कि बच्चे को कैसे रेस्ट्रॉल कराना है ये तीनो टुटॉल में हम लोग ने दिखाया हुआ है कि बच्चे को मतलब ऐसे सीधे ना रखते हैं उसको साइड में रख सकते है ठीक है और साइड में मतलब पैर एक बजो आएगा और सेर दुसरे स्टन पे आएगा बच्चा उपर से बही आ सकता है तो नर्स उसको उपर से भी दूद बला सकती है मतलब उपर से पैर कंदे के ऊपर और सिर स्टन के ऊपर तो वो भी आपको बहुत ध्यान से देखने है ये टुटॉरिल और आपको बहुत अचली नया जानने को मिलेगा और चार टुटॉरिल जैसे मैंने पताया ब्रेस्ट्रॉल डिरिंग नॉर्मल डिलिवरी और ब्रेस्ट्रॉल तीन टुटॉरिल है वो Scissorian section के tutorials है ठीक है, धन्यवाद Breast scroll पर spoken tutorial में आपका स्वागत है इस tutorial में हम सिखेंगे कि breast scroll क्या है इसे करने का पूरा तरीका और ये क्यों जरूरी है आइए पहले हम समझेंगे कि breast scroll क्या है जब शिशु पैदा होता है तो वह प्रकृतिक रूप से स्तनपान करना जानता है। प्रसव के तुरंत बाद मा के बिना कपड़े ओड़े हुए पेट पर रखे जाने पर शिशु खुद ही मा का स्तन ढूंड कर स्तनपान शुरू कर सकती है। इस पूरी प्रकृया को ब्रेस्क्रॉल कहते है। ध्यान दें कि 9 महिने कोक में पूरे किये हुए शिशु जो सामाने तरीके से या ओपरेशन से हुए हुँ उनको भी ब्रेस्क्रॉल कराया जा सकता है। और जो पैदा होते ही काफी रो έχुँए हुँ। असंतुलित शिशु जिनका जनम पर कम वजन हो उन्हें ये नहीं करवाते क्योंकि उनको सांस की तकलीफ हो सकती है जैसे सांस फूलना अब हम बात करेंगे ब्रेस्क्रॉल करने के तरीके की और ये करना क्यों जरूरी है पहले ये पक्का कर लें कि प्रसव की कमरे का तापमान 26 डिग्री सेल्सियस है अगला शिशु को उसके मा के बिना कपड़े ओड़े हुए पेट पर रखकर साफ करें शिशु के हातों के अलावा उसका पूरा शरीर साफ करें याद रखें कि शिशु के हात गीले रहने दें साफ करते हुए उसके शरीर की सफेद परत ना उतारें ये शिशु को ठंडे वातावरण से बचाता है शिशु को साफ करने के बाद वो गीला कपड़ा हटा दें शिशु को सुखाने के बाद स्वास्त सेविका को धड़कन वाली नाल महसूस करनी चाहिए जैसे ही धड़कन बंध हो जाए उसे काट देना चाहिए अब फिर से शिशु को मा के बिना कपड़े ओड़े हुए पेट पर इस तरह रखें कि उसका पेट मा के पेट को छुए अब शिशु ब्रेस्ट्रॉल के लिए सही स्थिति में है क्यूंकि आगे बढ़ना बहुत प्रकृतिक है इसलिए वो आसानी से मा के स्तनूं तक रेंग कर पहुंच सकती है अगला शिशु और मा को गरम रखने के लिए उनको एक साफ सूखा कपड़ा ओढ़ाएं और शिशु को टोपी पहनाएं ध्यान दें कि आगे के चित्रों में टोपी और कपड़ा नहीं दिखाया जाएगा ताकि ब्रेस्ट्रॉल के दौरान शिशु की स्तिथी साफ दिखाई दे शिशु को कपड़ा उढ़ाने के बाद मा को अपने हाथ से शिशु की पीट को सहारा देने को कहें अब बात करेंगे शिशु के ब्रेस्ट्रॉल करने की काबिलियत की जनन के बाद शिशु बहुत सतर्क और स्तन पान करना जानती है अपने साफ न किये हुए हाथों की महक सूंग कर उसका थूप निकलता है और आखों की कमजोर नजर से भी वह अपनी मा का चहरा और एरियोला देख पाती है एरियोला निपल के आसपास का काला भाग होता है अपने हाथों और पैरों का इस्तमाल करके शिशु आगे बढ़ती है और रेंगते हुए मा किस्तनों तक पहुंचती है कुछ शिशु तुरंट रेंगने लगते हैं और कुछ को समय लगता है स्तन तक पहुंचने के बाद शिशु उसे पकड़ने की कोशिश करती है ऐसे में शिशु और उसकी मा को अकेला छोड़ दे जब तक वो पहला स्तन पान शुरू नहीं करती स्वासिसेविका और मा दोनों को धीरज रखना चाहिए शिशु को 30 से 60 मिनट भी लग सकते हैं मा के स्तन तक पहुंच कर पहला स्तन पान शुरू करने के लिए स्तन पान शुरू करने के लिए शिशु अपना मुँ बड़ा सा खोलेगी और स्तन से गहराई से जुड़ेगी स्तन पान के बाद लगबग एक घंटे के लिए शिशु को उसी स्तिती में रहने दे इस से मा और शिशु का बंधन और गहरा होगा पर अगर मा ने कुछ दवाई ली है तो इसके बारे में डॉक्टर की सला ले ये भी हो सकता है कि मा को प्रसव कमरे से दूसरे कमरे में ले जाना पड़े ऐसे में कमरा बदलने के बाद शिशु को तुरंथ मा के बिना कपड़े ओड़े हुए पेट पर रखें जैसे की पहले बताया गया है अब बात करेंगे ऑपरेशन से हुए शिशु के लिए ब्रेस्ट क्रॉल की ये करने के लिए शिशु को मा के पेट पर रखने के बजाए मा के सीने पर इस तरह रखना चाहिए कि शिशु की टांगे मा के सर की तरफ हो शिशु का सीना और पेट मा के कंधे पर और उसका मू मा के स्तन पर होना चाहिए आप्रेशन वाले कमरे में ही शिशु को जितनी देर हो सके स्तन को चूसने दे याद रखें प्रसव के तुरंत बाद किसी भी देखबाल से जादा जरूरी है कि दोनों के बिना कपड़े ओड़े हुए शरीर एक साथ रखे जाएं ब्रेस्क्रॉल होने के बाद ही जनम के बाद वाली नवजा देखबाल देनी चाहिए अब बात करेंगे कि ब्रेस्क्रॉल नवजा शिशु के लिए क्यों जरूरी है ब्रेस्क्रॉल करके शिशु को मा का पहला दूद जिसे कॉलस्ट्रम कहते हैं वो मिलता है, वो पीला और गाड़ा होता है ध्यान दे कि प्रसव के बाद कॉलस्ट्रम की मात्रा शिशु के हर स्तनपान के बाद धीरे धीरे बढ़ेगी पहले दिन शिशु 5 मिलिलिटर पीएगा, दूसरे दिन 10 मिलिलिटर पीएगा, और तीसरे दिन 25 मिलिलिटर 40 मिलिलिटर चौथे दिन और 55 मिलिलिटर पांचवे दिन, ऐसा हर स्तन से हर बार स्तनपान के दौरान होगा इतना नवजाद शिशु के लिए काफी है इसलिए शिशु को कॉलिस्टरम के अलावा कुछ नहीं देना चाहिए कॉलिस्टरम शिशु के लिए पहला टीका है उसमें infection से लडने के लिए protein होता है जो शिशु की रोग प्रतिरोधक शक्ती बढ़ाता है जनम के बाद शिशु को ताकत पहली बार इसी से मिलती है कॉलेस्ट्रम शिशु के खून में ग्लूकोस को कम होने से बचाता है और शरीर की बाकी प्रक्रिया बनाए रखता है और एक स्वस्त दिमाग भी बनाता है ये शिशु को उसका पहला मल निकालने में मदद करता है ब्रेस्ट्रॉल में शिशु गरम रहता है क्योंकि वह अपने मा के बिना कपड़े ओड़े हुए शरीर के साथ होता है वो खुद बखुद मा के स्थन से गहराई से जूड़ना सीखता है · breast crawl से मा के स्वस्त बैक्टीरिया शिशु को मिलते हैं और ये बैक्टीरिया शिशु के आंतों में जाकर infection से लडते हैं जिससे की शिशु की रोग प्रतिरोधक शकती बढ़ती है · breast crawl से शिशु को मा का प्यार और सुरक्षा मिलती है जिससे दोनों में बंधन गहरा होता है ब्रेस्क्रॉल से मा को भी फाइदा होता है शिशु के पैरों के जोर की वज़े से मा के कोक पर दबाव पड़ता है ये दबाव गर्भाशे को सिकोड़ता है और गर्भनाल को निकालने में मदद करता है स्तनपान शुरू होते ही मा के शरीर में आउकसिटोजिन की मातरा बढ़ने लगती है बढ़े हुए आउकसिटोजिन की वज़े से भी घर्बनाल के निकलने में मदद मिलती है ب्रेस्प्रॉल खून के बहाव को कम करके मा को अनीमिया से बचाता है अनीमिया ऐसी अवस्था है जिसमें लाल रक्ट कोशिकाएं कम हो जाती हैं इससे मा को ठकान और कमजोरी होती है इसी लिए ब्रेस्क्रॉल प्राकर्तिक रूप से मा और शिशु के लिए बहुत फाइदेमंद है ब्रेस्क्रॉल का ये टुटॉरियल यहीं समापत होता है आयाईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद सिजेरियन ओपरेशन के बाद स्तन पान की तयारी पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम जानेंगे ओप्रेशन वाले कमरे में त्वचा से त्वचा का संपर्क कराने के फाइदे और ओप्रेशन के बाद त्वचा से त्वचा के संपर्क की तैयारी. इस टुटोरियल में ओप्रेशन वाले कमरे को OR कहा जाएगा. त्वच्चा से त्वच्चा के संपर्क को S-T-S कहा जाएगा चलिए शुरू करें ओप्रेशन वाले कमरे में जल्द से जल्द मा और नवजाचिशु के लिए S-T-S जरूरी है यह ओप्रेशन के दौरान और ओप्रेशन के तुरंत बाद के समय में उन्हें बहुत फाइदा दे सकता है यह उनके स्वास्त से जुड़ी लंबी या फिर छोटी बिमारियों में गहरा असर करता है यह स्तनपान को आसान बनाता है त्वचा से त्वचा के संपर्क के समय माएं अपने नवजाच शिशु पर जादा ध्यान देती हैं शिशु पर यह ध्यान देने से मा को दर्द कम महसूस होता है जब वे दर्द कम महसूस करती हैं तो उसकी चिंता भी कम हो जाती है यह मा और शिशु की धड़कन को सामान्य बनाए रखने में मदद करता है यह दोनों के हृदय गती को भी सामान्य बनाए रखने में भी मदद करता है त्वचा से त्वचा के संपर्क के समय मा और शिशु एक दूसरे को गरम रखते है इस से दोनों के शरीर का सही तापमान बना रहता है इसलिए प्रसव के तुरंत बाद आपरेशन वाले कमरे में ही S.T.S. किया जाना चाहिए यह जरूरी है कि अस्पताल के करमचारी इस प्रक्रिया के साथ सहज हो इसके लिए पूरी और सही तैयारी जरूरी है इसकी तैयारी सिजेरिन प्रसव से पहले और प्रसव के समय की जानी चाहिए इसमें वे साब लोग आते हैं जो नवजात की देखबाल के लिए जिम्मेदार है जिसमें मा और उसके करीबी रिष्टेदार शामिल है इसमें डॉक्टर भी शामिल है नर्स और उप्रेशन वाले कमरे के करमचारी भी इन सबको उप्रेशन वाले कमरे में ही STS करने की वजहें अच्छी तरह समझा देनी चाहिए उन्हें समझाएं की मा और नवजाच शिशू को किस तरह फाइदा होगा सबको उप्रेशन वाले कमरे में त्वचा से त्वचा का संपर्क शुरू करने के बारे में फिकर हो सकती है उनकी फिकर कम करने के लिए उन्हें मा और शिशू की सुरक्षा का आश्वासन दे मा और शिशू की सुरक्षा और भलाई की हमेशा पहली प्राथमिक्ता होनी चाहिए आप्रेशन वाले कमरे में होने वाली चिन्ताओं को शांती और स्पष्ट रूप से निप्टाया जाना चाहिए आप्रेशन के समय डॉक्टरों को मास से जुड़ी कुछ भी आपात स्तिती महसूस हो सकती है ऐसे मामलों में आप्रेशन वाले कमरे में त्वचा से त्वचा का संपर्क पूरा नहीं हो पाता नवजात को उचित वातावरण में जरूरत के मुताबिक देख बाल के लिए ले जाया जाएगा प्रसब से पहले ओप्रेशन वाले कमरे में मदद के लिए एक नर्स को रखना चाहिए उसे मा को अपना परिचे देना चाहिए उसे पक्का करना होगा कि मा ओप्रेशन वाले कमरे में STS करना चाहती है अब प्रसव से पहले OR में होने वाले सभी कामों के बारे में बात करते हैं आपरेशन वाले कमरे में मा की बाहों को हाथ के बोर्ड से बांधा जा सकता है IV लाइन वाले हाथ के बोर्ड पर बाए बाजू को बांधना बहतर रहता है रक्त चाप कफ वाला दूसरा बोर्ड दाहिने बाजू से बांधा जाता है उस समय वहां मौजूद नर्स मदद करेंगी उसे डॉक्टर से पूछना चाहिए कि क्या दाहिने हाथ को STS के लिए छोड़ा जा सकता है और मा को बताना चाहिए कि उस हाथ का इस्तेमाल शिशु को STS के लिए पकड़ने के लिए किया जाएगा छोड़े हुए हाथ को रक्त चाप मापने के लिए हर कुछ मिनिटों में सीधा किया जाएगा नर्स को कमरे का ताप मान 25 डिग्री सेल्सियस पर बनाए रखना चाहिए यह ताप मान शिशु के आने के लिए सही होता है नर्स को यह पक्का करना चाहिए कि माने ब्रा नहीं पहनी है मा की मैक्सी सामने से खुली होनी चाहिए इससे शिशु को मा की चाती पर रखने के लिए चाती से मैक्सी हटाने में आसानी होगी नर्स को मा की नसों में लगी इंजेक्शन की ट्यूबों की स्थिती पर ध्यान देना चाहिए इस से उसे शिशू को रखते समय उन इंजेक्शन की ट्यूब से बचने में मदद मिलेगी अंत में उसे एक डाइपर या लंगोड गरम तॉलिये और कंबल तयार रखने चाहिए इनका उप्योग वह शिशू को सुखाने और ढखने के लिए करेगी आपरेशन वाले कमरे में तुचा से तुचा के संपर्क की तैयारी अब पूरी हो गई है आपरेशन वाले कमरे में STS कैसे शुरू करें इसके बारे में एक अन्य टुटोरियल में बताया गया है जादा जानकारी के लिए कृप्या हमारी वेब साइट पर जाएं अब यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद C-section के बाद त्वचा से त्वचा के संपर्क की प्रक्रिया पर बने spoken टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम जानेंगे C-section प्रसव के बाद त्वचा से त्वचा का संपर्क किस तरह करें त्वचा से त्वचा के संपर्क के समय शीशू की देखभाल के लिए कुछ बाते इस टुटोरियल में ओपरेशन के कमरे को OR कहा जाएगा त्वचा से त्वचा के संपर्क को STS कहा जाएगा चलिए शुरू करें ओपरेशन के कमरे में जल्दी से जल्दी STS करना मा और नवजाज शीशू के लिए जरूरी है इसी श्रंखला के एक अन्य टुटोरियल में इसके फाइदे बताए गए है प्रसव से पहले इसकी तयारी पर भी उसी टुटोरियल में बताया गया है इस टुटोरियल को देखने से पहले कृपया हमारी वेबसाइट पर जाकर उस टुटोरियल को देखे अब ओपरेशन के कमरे में त्वचा से त्वचा के संपर की प्रक्रिया पर बात करते है इस वक्त शीशू जन्म ले चुका है गर्भनाल को दबा दिया जाता और काटा जाता है ओपरेशन अभी भी जारी है अब डॉक्टर्स से नर्स को शीशू ले लेना चाहिए उसे पक्का करना चाहिए कि शीशू स्वस्थ है और रो रहा है फिर उसे शीशू को जल्दी से पोंच कर सुखाना चाहिए उसे ओपरेशन वाले कमरे के सूखे साफ हलके गरम तोलिये में शीशू को लपेटना चाहिए उसे शीशू के मा के पास ले जाना चाहिए उसे शीशू और मा के गालों को कम से कम 30 सेकेंड तक आपस में छूने देना चाहिए यदि मा शिशु को चुमना या पकड़ना चाहती है तो नर्स को उसकी सहायता करनी चाहिए मा की सहायता करने से पहले नर्स को डॉक्टर से सला लेनी चाहिए उसे ओपरेशन के डॉक्टर को STS शुरू करने की तयारी के बारे में सुचित करना चाहिए अब उसे अपने दोनों हातों से शिशु को मा के सीने पर रखना चाहिए शिशु का सिर मा की गर्दन के निचले हिस्से और छाती के उपरी हिस्से पर होना चाहिए शिशु का सिर और चहरा मा के किसी भी स्तन को छूने देना चाहिए फिर शिशु की च्छाती, पेट और पैरों को सही तरीके से रखे उसे मा की च्छाती के निचली तरफ और पेट के उपरी भाग पर आराम करना चाहिए ओप्रेशन के कमरे में STS के लिए यह पहली या लंबवत स्थिती है इस तरीके से मा नवजात को आसानी से पकड़ सकती है शिशु को दूसरी तरह भी रखा जा सकता है, जिसे क्षेतीज स्थिती कहा जाता है इस स्थिती में डॉक्टर के ओपरेशन करने वाली जगह में कम अडचन होती है शिशु का सिर एक स्थन पर रखना चाहिए उसके पेट और पेरों को आराम से दूसरे स्थन पर रखना चाहिए नर्स को शिशु को उसी तॉलिये से ढखना चाहिए जिसमें वहल लीपता हुआ था शिशु के लिए डाइपर का इस्तेमाल करना आपकी मर्जी है इससे शिशु का पहला मल मा पर नहीं लगेगा ओपरेशन के कमरे में इसे साफ करना मुश्किल है त्वचा से त्वचा के संपर्क के दोरान शिशु को गर्म रखने के लिए टोपी की जरूरत नहीं होती इससे कई शिशु परेशान हो जाते है यह शिशु के स्तन के चूसने की ख्षमता में बाधा डाल सकता है इसे बाद में अस्पताल की बाकी प्रक्रियाओं के दोरान शिशु पर लगाया जा सकता है उसमें वजन तोलना शामिल है विटामिन के इंजेक्शन और पेरों के निशान लगाना भी शिशु के लिए एक परेशानी गर्भनाल दबाना है परंपरागत रूप से गर्भनाल को उसके आधार से कम से कम 3-5 सेंटीमिटर काटा जाता है फिर उसे एक धागे से बांधा जाता है या क्लैम से दबाया जाता है सक्थ प्लास्टिक गर्भनाल क्लैम शिशु की नाभी के बहुत करीब होता है यह स्टियस के समय शिशु और मा के शरीर के बीच में आता है शिशू STS के समय अपने शरीर को उठाता है ताकि क्लैम पर दबाव ना डले इस परेशानी से आसानी से बचा जा सकता है गर्भनाल को 8 से 10 इंच लंबा काट कर क्लैम किया जाना चाहिए ऐसा करने से क्लैम सीधे शिशू और मा के बिच नहीं आएगा पहले स्तनपान के बाद किसी भी समय गर्भनाल को फिर से क्लैम करके थोड़ा और छोटा किया जा सकता है यह शिशू के पहली बार नहलाते समय भी किया जा सकता है शुरुआती STS के समय शिशू के मुह या नाक का नियमित चूशन न करे यह अक्सर शिशू के मुह के लिए बूरी तकलिफ होती है यह शिशू को परेशान कर सकता है यह उसके रदेगती और ले में भी बाधा डाल सकता है जादातर शिशू बिना किसी परेशानी के अपने बलगम को साफ कर लेते है अगर शिशू को बलगम साफ करने में मुश्किल हो रही है तो डॉक्टर से मिले नर्स को मा की छाती पर रखे हुए शिशू को आँखों से निरिक्षन करना चाहिए ओपरेशन पुरा होने तक यह निग्रानी जारी रहनी चाहिए उसे लगातार शिशू के सिर्की स्थिती को देखते रहना चाहिए शिशू के नथुने हमेशा दिखाई देने चाहिए शिशू का तापमान, रक्तसंचार, सास और रंग सब सही रहना चाहिए शिशू को मा की छाती से गर्दन की और नहीं खिसकना चाहिए यदि ऐसा होता है, तो नर्स को धीरे से शिशू की स्थिती बदलनी चाहिए स्थिती बदलते समय शिशू को मा की त्वचा से नहीं उठाना चाहिए ओप्रेशन के कमरे में शिशु रेंग कर आगे बढ़ सकता है वह गलत तरीके से हिल भी सकता है और चूसने के लिए स्तन को ढूंड सकता है ऐसे में नर्स शिशु के पेरो या जांग को धीरे से पकड़ सकती है इससे शिशु मा की छाती पर ही रहेगा ओप्रेशन पूरा होने के बाद भी STS जारी रखना ज़रूरी है इसी श्रिंखला के एक अन्य टुटोरियल में इस पर विस्तार से पताया गया है अब यह टुटोरियल यही समाप्त होता है यह स्क्रिप्ट बेला टोनी द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहां किता देवगेकर आप से विदा लेती हूँ हमसे जुडने के लिए धन्यवाद ओप्रेशन के बाद त्वचा से त्वचा के संपर्क को जारी रखे जाने के बारे में बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम जानेंगे ओप्रेशन पूरा होने के बाद त्वचा से त्वचा का संपर्क जारी रखने के तरीके इस टुटॉरियल में ओप्रेशन वाले कमरे को OR कहा जाएगा त्वचा से त्वचा के संपर्क को STS कहा जाएगा चलिए शुरू करें ओप्रेशन वाले कमरे में सबसे पहले मा और नवजाज शिशु के लिए STS जरूरी है एक अन्य टुटॉरियल में इसके फाइदे और तरीकों के बारे में बताया गया है जादा जानकारी के लिए क्रिप्या हमारी वेब साइट पर जाएए अब बात करते हैं कि ओप्रेशन पूरा होने के बाद STS कैसे किया जाए अब इस स्तर पर जीवानू रहित कपड़ा हटा दिया गया है मा अब स्ट्रेचर पर लेटने के लिए तैयार है उसे स्ट्रेचर पर रिकावरी रूम में ले जाया जाएगा मा को स्ट्रेचर पर लिटाने से पहले शिशू की स्थिती को दोबारा ठीक करनी चाहिए नर्स को धीरे धीरे शिशू के पैरों को हिला कर सीधी स्थिती में रखना चाहिए शिशू का सर मा के स्थनों के बीच में होना चाहिए मा शिशु के उपर अपनी बाहें रख सकती है नर्स अपने हातों को मा के हातों के उपर रख सकती है ऐसा करने से जब मा को स्ट्रेचर पर डाला जाएगा तब शिशु सुरक्षित रहेगा अब उसे स्ट्रेचर पर सरकाया जा सकता है यह एक आसान प्रक्रिया है स्ट्रेचर बदलते समय शिशु को कभी भी मा के सीने से अलग नहीं करना चाहिए वह रिकवरी रूम तक उसी स्थिती में जा सकती है ताकि शिशु अपने पहले स्थनपान के लिए नौ चर्नों से गुजर सकता है जनम के बाद शिशु के नौ प्राकृतिक व्यवहार होते है पहला चर्न जनम के एकदम बाद शिशु रोता है दूसरा चर्न जब शिशु बहुत शान्त रहकर आराम करता है तीसरा चर्न है जागना जो शिशु अपने सर को हलका हलका घुमा कर शुरू करता है शिशु अपनी आँखे खोलता है और मुँ हिलाता है चौथे चर्न में शिशु अपनी आँखे पूरी खोलता है वह अपने खुले मुँ और होटों से मा की चाती को छूता है फिर वह अपना मुँ खोल कर चूसने की इच्छा दिखाता है वह अपना मुँ मा के स्तन की तरफ करता है पांचवे चर्न में शिशु तब तक आराम करता है जब तक की वह फिर से शुरू करने के लिए तैयार ना हो जाए छटे चर्न में शिशु मा के स्तन तक रेंग कर पहुँचने की कोशिश करता है स्टन तक पहुंचने के बाद वो छू कर महसूस करना शुरू करता है जो सात्वा चरण है इसमें शिशू स्टन और निपल को चूसता चूता और दबाता है फिर शिशू स्टन से गहरे से जुड़ता है अब आठवा चरण शुरू होता है जिसे चूसना कहते हैं आखिर में नौवी प्राकृतिक अवस्था है सोजाना शिशू को कभी भी मा के सीने से नहीं उठाना चाहिए पैदा होते ही एक दम से कम से कम एक घंटा STS होना चाहिए कम से कम एक घंटा मा और शिशू को जरूर देना चाहिए वरना शिशू परिशान हो सकता है और अपना ध्यान खो सकता है यह जनम के बाद शिशू के शरीर की अनुकूलन ख्रमता में बाधा बनता है क्योंकि जनम से पहले शिशू गर्भ में सुरक्षित, शांत वे गरमवातावरण में था उसके शरीर को गर्भ के बाहर एक रोशनी वाला, शोरगूल और ठंडे जीवन के अनुकूल होना पड़ता है जब शिशू की स्थिती को फिर से बदला जाता है, तो नौ चर्णों को फिर से शुरू किया जाना चाहिए शिशू को एक बार फिर से सभी चर्णों से गुजरना होगा पर ये सब दूसरी बार जल्दी से हो जाएगा और इस से स्तनपान में देरी होगी पैदा होने के लगभग डेड़ से दो घंटे के बाद नवजाच शिशू गहरी नींद में सो जाता है जबकि शिशू का सोना नौ प्राकृतिक चर्णों में से आखरी है शिशू के सोने से पहले आठ प्राकृतिक चर्ण पूरे होने चाहिए यदि उसे कई बार टोका जाए तो हो सकता है कि शिशू उन्हें पूरा ना कर पाए सोने से पहले शिशू को चूसने का अनुभव नहीं मिलेगा जागने के कई घंटों के बाद ही वह चूस पाएगा शिशू के जागने के बाद उसे फिर से त्वचा से त्वचा के संपर्क में रखना चाहिए शिशू फिर से सभी नौ चर्णों से गुजरेगा वहस्तन को ढूंड कर उससे गहराई से जुड़ेगा यह स्वभाविक तरीका जनम के पहले चार से छे महिनों के लिए रहता है शिशू के ऐसा करने को हमें बढ़ावा देना चाहिए खास कर जनम के शुरुवाती दिनों में इससे मा को दूद पिलाने और शिशू को पीने की आदत बनने में मदद मिलेगी पहले कुछ दिनों में सफल स्थनपान के लिए सिरफ S.T.S. सही होता है यह तरीका शिशू के दूद पीने के स्वभाविक व्यवार को सक्रिय करेगा इससे शिशू स्थन से गहराई से जुड़ना जल्दी से सीखेगा बाद में शिशू S.T.S. के बिना ही हर बार स्थन से गहराई से जुड़ पाएगा अब यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद बाद मेना निल्दी के बाद मेंयवा तर फ्टी — जुटोरे लेती बाद में ङहरा इक beteki उ हमाद लेको निम्स, के लिए धन्यवा olhos OFFICER ACogen में मेन में मोझ के आह लिए यहीं से लेकिती हुआ